हेलो स्टूडेंट्स, आज हम रीजनिंग में missing number का पार्ट टू पढ़ेंगे। पार्ट वन पहले पढ़ाया जा चुका है, आज पार्ट टू के बारे में बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताया जाने वाला है जो आगामी परीक्षा के लिए उपयोगी होंगे। चलिए देखते हैं कैसे लगेंगे। यहाँ पर दिया हुआ है पहला क्वेश्चन, यदि दस गुणते बारह बराबर साठ और बीस गुणते चालीस बराबर एक सौ चालीस, तो बताइए कि चौबीस गुणते सोलह बराबर क्या होगा। अच्छा क्वेश्चन है, लगाने का प्रयास करेंगे। पहले देख रहे हैं कि दस में बारह गुणा करते हैं तो आता है एक सौ बीस, लेकिन दिया हुआ है साठ। चौबीस में बीस में चौदह गुणा करते हैं तो आता है दो सौ अस्सी, लेकिन दिया हुआ है एक सौ चालीस। यानी कि सबसे पहले कर क्या रहा है, मल्टीप्लाई करके, मतलब गुणा करके एक सौ बीस का गुणा किया, दो का भागा हो गया, साठ आ गया। यानी गुणा गुणा करके दो का भागा दे दिया जा रहा है। यहाँ भी वही काम है, तो यहीं हम भी करेंगे। तो सबसे पहले कर क्या लेते हैं, चाहे तो एक तरीका और है इसे करने का, सरल एकदम अच्छा तरीका, आगे वाले में दो का भाग दे करके इसको गुणा कर दीजिए। दस में दो का भाग हुआ तो आया पाँच, और बारह में पाँच गुणा किया तो हुआ साठ। इस तरह से अगला है, दो का भागा दिया दस और चौदह दाम में एक सौ चालीस। यहाँ पर भी वही काम कर लेंगे, दो का भागा दो आया कितना बारह, और बारह में अगर सोलह गुणा कर दिया जाए तो आता है एक सौ बानवे, मतलब सही उत्तर होगा B, B is right answer. अगला दूसरा सवाल है, दूसरे सवाल की तरफ बढ़ेंगे। लिखा है तेईस प्लस चार बराबर एक और चौरासी प्लस चार बराबर आठ, तो पंद्रह प्लस तीन बराबर बताइए क्या होने वाला है। यहाँ पर ऐड दिखाया गया है लेकिन रीजनिंग है, मैथ के तरीके से नहीं चलेंगे, रीजनिंग है, इसलिए कुछ ना कुछ कारण जरूर रहेगा इसमें लगाने के लिए। तो देखेंगे सबसे पहले क्या है, दो प्लस तीन कितना होता है, तेईस चार होता है सत्ताईस, लेकिन सत्ताईस यहाँ दिया है नहीं, तो अगला रूल लगाएंगे, नंबर को अलग अलग जोड़ते हैं, दो तीन पाँच, यहाँ लगा क्या है प्लस, लेकिन हम अगर चार घटा दें पांच में से कितना आता है, एक आता है। उसी हिसाब से यहां भी आठ प्लस चार बराबर बारह, अब बारह में से चार घटा दें कितना आता है आठ आया है। फिर उस तरीके से यहां भी पांच एक छः, नंबर को अलग अलग जोड़े, एक पाँच एक छः, छः में से तीन गया तीन, तीन कहाँ दिया हुआ है सी इसका सही है। सबको समझ में आया होगा। अगले वाले दो दो अंक के नंबरों को उनके अलग अलग अंकों को जोड़ करके पिछले दिए गए अंक को घटाने पर यह नंबर प्राप्त हो रहा है, तो इसका ऑप्शन सी सही होगा। अब अगला तीसरा सवाल है, दिया है यदि पंद्रह गुणते सत्रह बराबर अड़तालीस और उनतीस गुणते बत्तीस बराबर पचपन, तो बताइए कि सैंतीस गुणते चौबीस बराबर क्या होने वाला है।
तो यहाँ तो गुणा का रूल एकदम कार्य नहीं कर रहा है, तो कुछ अगला जोड़ घटाव का रूल लगाने का प्रयास करेंगे। देखेंगे यहाँ पर नंबर को अलग अलग जोड़ लेते हैं। एक पाँच होता है छः, गुड़ते यहाँ है तो लगा दो पूरा पूरा। एक सात होता है आठ, तो छः आठ है अड़तालीस आया है, मतलब ये चैन काम कर रहा है यहाँ पर। वैसे ही यहाँ भी करेंगे, नंबर को अलग अलग जोड़ेंगे। दो और नौ होता है कितना, ग्यारह, गुड़ते बत्तीस दिया हुआ है, मतलब अलग अलग कर लेते हैं। तीन दो पाँच, ग्यारह पाँचे पचपन। तो तुरंत आप लोग इसको बताएं क्या आने वाला है एक सेकंड के अंदर। देखेंगे इसे, दिया है नंबर को अलग अलग जोड़ लिए, तीन सात दस गुड़ते चार दो छः, दस छः का साठ, साठ यहाँ कहाँ दिया हुआ है, डी में, डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। उम्मीद है सबको समझ में आया होगा अच्छे से। अगला चौथा सवाल देखेंगे हम। दिया हुआ है दो ऐसे बनाया गया है, पहले टाइम में जो पासा खेलते थे, चौपड़ जिसको बोला जाता था महाभारत में, इसी तरीके का फिगर हुआ करता था। अपना डाइस फेंकते थे और देखते थे किस पर गिरा है कौन सा, वहीं लोग जीतते हारते थे। उसी तरह से फिगर बनाया गया, देखेंगे इसे। लिखा है एक दो तीन चार सौ, मतलब छोटे अंक के बाद बीच में बड़ा अंक आ गया। एक दो तीन पाँच बड़ा अंक आ गया, दो तीन चार छह बड़ा अंक आ गया, बड़ा अंक आएगा, लेकिन कौन सा बड़ा अंक आएगा ये समझ में नहीं आ रहा है। तो जिनको आ रहा हो समझ में तुरंत लगाएं। चलिए बताते हैं हम कैसे होने वाला है। पहले नंबर को जोड़ लो, दो चार छः, छः एक सात, सात तीन दस, मतलब दो को चार में जोड़े छः हुआ, छः को एक जोड़े सात हुआ, सात में तीन जोड़े दस हुआ। अब यहाँ पर दस का स्क्वायर कर दिया गया है, नंबरों को जोड़कर उसका स्क्वायर किया गया, सौ आया। उस तरीके से यहाँ भी दो पाँच सात, सात तीन दस और दस एक ग्यारह, ग्यारह का स्क्वायर किया गया, ग्यारह का स्क्वायर होता है एक सौ इक्कीस। उसी तरीके से यहाँ भी होने वाला है तुरंत, दो तीन पाँच, पाँच चार नौ, दो तीन पाँच, पाँच चार नौ, नौ छः पंद्रह, और पंद्रह का स्क्वायर होता है दो सौ पच्चीस। दो सौ पच्चीस कहाँ दिया हुआ है, दो सौ पच्चीस यहाँ पर दो बार ऑप्शन छः सौ पच्चीस लिख दिया गया है, तो होगा दो सौ पच्चीस, यहाँ कहीं बना लेते हैं।
तो इसका बी उत्तर सही हो जाएगा। फिर से देखेंगे इसे, इसमें किया क्या गया है, अंकों को पहले जोड़ा गया है फिर उसका स्क्वायर किया गया है। यहाँ पर भी वही काम, तो मतलब दो चैन को हम देख लिए तो तीसरा में भी वैसे ही होने वाला है। तीन दो पाँच चार नौ छः पंद्रह, पंद्रह का स्क्वायर होता है दो सौ पच्चीस। बी उत्तर इसका सही है। अगला सवाल देखेंगे पांचवा, अच्छा क्वेश्चन है, फिगर बनाया हुआ है, यहाँ क्वेश्चन किया हुआ है, कैसे लगेगा देखेंगे। ट्राई करेंगे सबसे पहले सभी लोग लगाने के लिए। देखते हैं, दो एक तीन, तीन तीन छः, लेकिन बड़ा अंक आ गया। जब इस क्रम में चलने पर, जब बड़े अंक आएंगे तो इस क्रम में चलते हैं, छोटे अंक आएंगे तो इस क्रम में चलते हैं। तो देखते हैं कैसे हो रहा है। पहले तो यहाँ पर हम हल कर रहे हैं वन गुणते टू प्लस थ्री, तो हो गया दो, इन सबों का स्क्वायर, दो एक कम दो, तीन पाँच का स्क्वायर कितना, पच्चीस दिया हुआ है। उसी हिसाब से यहाँ भी दो गुणते तीन प्लस चार, तीन दूनी के छः चार, दस का स्क्वायर कितना, सौ दिया हुआ है। वैसे ही यहाँ भी करेंगे, पाँच गुणते चार प्लस दो, पाँच चौके बीस, दो बाईस के स्क्वायर, बाईस के स्क्वायर होता है चार सौ चौरासी। देखेंगे चार सौ चौरासी कहाँ दिया हुआ है, यहाँ पर दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर ए। इसमें किया क्या जा रहा है, पहले दूसरे अंक का गुणा करके तीसरे को जोड़ दो, उसका स्क्वायर कर दो, आंसर सामने रहेगा। अगला छठवां सवाल है, त्रिभुज बने हुए हैं और यहाँ पर क्वेश्चन किया गया है, इस सवाल को कैसे लगाया जाए। पार्ट वन में कुछ हिंट दिया गया है, अगर पार्ट वन जो देखा है इसको लगा लेगा तुरंत। चलेंगे देखेंगे इस सवाल को सबसे पहले कर कैसे रहे हैं। पाँच चार इकतालीस दिया हुआ है, मतलब दो छोटे अंकों के बाद एक बड़ा अंक, दो छोटे अंकों के बाद एक बड़ा अंक, वैसे ही यहाँ भी है। तो गुणा करने पर तो आएगा नहीं, पाँच चौके बीस नहीं आ रहा है, यहाँ भी यहाँ भी। तो हम करेंगे क्या, पाँच का स्क्वायर करेंगे अलग से, प्लस चार का स्क्वायर, पाँच के स्क्वायर चार के स्क्वायर जोड़ दो, पच्चीस प्लस सोलह कितना आता, इकतालीस। वैसे ही यहाँ भी हुआ है, सात का स्क्वायर उनचास, तीन का स्क्वायर नौ, उनचास नौ अट्ठावन, ये भी चैन काम कर रहा है। उसी तरीके से यहाँ भी हम देखेंगे, नौ का स्क्वायर करेंगे प्लस दो का स्क्वायर करेंगे, नौ का स्क्वायर होता है इक्यासी प्लस दो का स्क्वायर होता है चार, इक्यासी चार कितना आता, पचासी। सही उत्तर है इसका भी ए।
ये हो गया। अब अगला क्वेश्चन सातवां दिया हुआ है, इंपॉर्टेंट एकदम है। इसमें लिखा है ग्यारह बारह छः नौ चौदह दस सात आठ। कैसे करें, कुछ चैन समझ में आ नहीं रहा है। तो इसमें हम करेंगे क्या, जब ऐसे बड़े सवाल दिखें तो इनके लिए ट्रिक सबसे सस्ता ट्रिक है। यहाँ पर ऊपर ऊपर के अंकों का गुणा कर दो, नीचे नीचे के अंकों का गुणा कर दो। मतलब ग्यारह गुणते बारह बराबर एक सौ बत्तीस। नीचे नीचे अंकों का गुणा करेंगे, छः गुणते नौ बराबर चौवन। ग्यारह गुणते बारह करे एक सौ बत्तीस हुआ, छः गुणते नौ किए चौवन हुआ। अब हम इसमें से इसको घटा देते हैं, एक सौ बत्तीस माइनस चौवन आ गया अठहत्तर। तो हमें पहले पहले चयन को देख करके ये समझ में आ गया कि ऊपर के अंकों का गुणा करो, नीचे के अंकों का गुणा करो और फिर घटा दो। उसी तरीके से इसको भी करेंगे। चौदह गुणते दस एक सौ चालीस हो गया। अब नीचे के अंकों का गुणा करके घटाओ, आठ सते छप्पन, दस में से छः गया चार और यहाँ पर तेरह में से पाँच गया आठ, यानी कि सही उत्तर कितना आने वाला है, चौरासी। Option number B is right answer. ठीक है, सबको समझ में आया होगा। अगला आठवां सवाल सभी लोग लगाएं तुरंत, एकदम बढ़िया सवाल है। तो इसे हम देखेंगे कैसे हो रहा है। यहां लिखा है सोलह नौ चार अड़तालीस नौ छः बहत्तर आठ और छः। तो इसमें सबसे अच्छा तरीका क्या है, जैसे ये किया गया वैसे ये भी होगा, बस हो क्या जाएगा, ऊपर का गुणा करो, नीचे का जो अंक दिया हुआ है उसमें भाग कर दो। करते हैं, सोलह गुणते नौ होता है एक सौ चौवालीस और नीचे जो चार दिया हुआ है इसका भागा करेंगे तो आ जाएगा छत्तीस। वैसे ही इसको भी कर लो तुरंत, बहत्तर गुणते आठ बटे छः काट देंगे, छः से कटा बारह बार में, बारह आठ है छियानवे। सही उत्तर इसका है ए। करना क्या है इसको आराम से समझें सभी लोग। ऊपर ऊपर के अंकों का गुणा करके नीचे वाले का भाग देना है सब में, देख लें। अगला है नौवां सवाल, ये बना हुआ है आयत वर्ग जो भी कह सकते हैं। तो इसमें लिखा है नौ तीन तीन, ऐसा चयन बताया गया था। पहले इधर देखेंगे, लेकिन इन दोनों अंकों में दो दो का अंतर है, यहाँ कोई मतलब नहीं है, यहाँ एक, यहाँ तीन, यहाँ एक, यहाँ दो, मतलब एक जैसा चयन नहीं चल रहा है। तो हम इसे इधर देखेंगे ऊर्ध्वाधर क्रम में, कहने का मतलब क्या है, देखिए नौ त्रि सत्ताईस, सत्ताईस से फिर तीन का गुणा किए कितना आया इक्यासी। मतलब हो क्या रहा है, नौ का गुणा तीन में करेंगे फिर तीन में करेंगे इक्यासी। उस तरीके से इसमें भी ग्यारह चौक के होता है चौवालीस और चौवालीस में चार का गुणा किया तो आया एक सौ छिहत्तर। उस तरीके से यहाँ भी किया जा सकता है, इसका इसमें गुणा फिर जो आएगा इसमें गुणा, मतलब तेरह गुणते सात गुणते पाँच, तेरह सत्तर इक्यानवे और इक्यानवे पाँचे चार सौ पचपन यहाँ पर है। तो सही उत्तर इसका है क्या है, सी। इन सब का गुणा करके यहाँ आंसर लिखा गया है। अगला सवाल है दसवां, ये है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हर एक एग्जाम के लिए, बस समझ में नहीं आएगा। ये सवाल ऐसा है कि अगर सामान्य तरीके से देखा जाए तो समझ में नहीं आएगा, इसके लिए बहुत अच्छा ट्रिक लगाना पड़ेगा तब समझ में आएगा। चलिए बताते हैं इस ट्रिक को। चैनल को में लाइक जरूर करें और सब्सक्राइब भी करते रहें। चलिए देखेंगे इस सवाल को। लिखा है तीस चौबीस अड़तालीस, यहाँ है छत्तीस बहत्तर पैंतालीस और यहाँ क्वेश्चन साठ और अड़तालीस। कैसे लगाएंगे देखा जाएगा। इसके लिए सबसे अच्छा तरीका है, इसमें चौबीस का गुणा किया गया तो आया अड़तालीस, यहाँ पर हो गया। फिर एक अंक यहाँ छूटेगा, इस वाले में ये छूट जाएगा। फिर अब चलेंगे छत्तीस, छत्तीस गुना बहत्तर, मतलब सब में दो का गुणा कर रहा है एक अंक छोड़ के, तो उस हिसाब से बहत्तर किए हैं तो बहत्तर को फिर अगले स्टेप में छोड़ देंगे, मतलब इसका जगह छोड़ देंगे, तो यानी क्या छूटेगा इसमें, साठ छूटेगा। अब आएगा क्या अड़तालीस, अड़तालीस में यहाँ का किया गया, अड़तालीस गुना के कितना होता है छियानवे। मतलब सबसे अच्छे तरीके से समझें इसे कैसे हो रहा है, इंपॉर्टेंट है। इसमें कर क्या रहे हैं, चौबीस का गुणा यहाँ किए तो हुआ, हुआ अड़तालीस, और फिर अड़तालीस जहां पर लिखा गया है अगले स्टेप में उसकी जगह को छोड़ देंगे, भले कोई भी अंक हो। तो ये पैंतालीस अड़तालीस जगह यानी ये वाला जगह छोड़ेगा तो जाएगा इसके पास, तो छत्तीस दूनी बहत्तर, तो उस हिसाब से ये बहत्तर वाला जगह भी छोड़ेगा अपना, मतलब साठ का कोई मतलब नहीं है यहाँ पर। अब आएंगे अड़तालीस के पास, तो अड़तालीस दूनी कितना होता है छियानवे। सही उत्तर इसका छियानवे है, option number C is right answer, C. अगला ग्यारहवां सवाल है, तुरंत लगाएं इसे, ग्यारहवां सवाल को। ग्यारहवां सवाल देखेंगे फिर से। इसमें लिखा है नौ तीन सात ग्यारह सोलह सात चार आठ, देखा जाए तो ये सवाल सरल है, लेकिन कैसे होगा हमारे चैनल को देखेंगे तब होगा। तो देखते हैं कैसे होगा। नौ में सात को जोड़ दिए, कितना हुआ सोलह। सोलह में फिर तीन को जोड़ा, कितना आया उन्नीस। उन्नीस में फिर ग्यारह को जोड़ो, उन्नीस में ग्यारह जोड़ो तो आएगा तीस। मतलब इसमें किया क्या जा रहा है, अंक को अलग अलग जोड़ रहे हैं, नौ प्लस सात प्लस तीन प्लस ग्यारह। तो जाकर के बीच में जो स्क्वायर में स्क्वायर में जो अंक किनारों किनारों पर दिए हुए हैं, हमें सर्किल माने वृत्त में का अंक प्राप्त करना है अगर, तो सभी अंकों को आपस में जोड़ दो, कितना आया तीस। उसी रट से तुरंत कलम और पेन उठाएं, तुरंत लगा के दिखाएं इसे। चलिए बिना देर किए अब देखते हैं इसको कैसे होगा। सोलह प्लस सात प्लस चार प्लस आठ, जोड़ दिए इसको तो आठ चार बारह, बारह सात उन्नीस, उन्नीस और सोलह कितना होता है पैंतीस। पैंतीस इसका आंसर होगा और सही उत्तर है ए। इसमें एक बार और देखेंगे, किनारे किनारे के अंकों को जोड़कर के बीच में का अंक प्राप्त किया गया, उस तरीके से यहां भी जोड़ के बीच में का अंक प्राप्त किया जाएगा। अगला सवाल है बारहवां क्वेश्चन। बारहवां क्वेश्चन जो है एक बार पहले भी समझा चुके हैं, इसमें भी देखेंगे। करते क्या है यहाँ पर, सात तीन दस चार चौदह पाँच उन्नीस, ये काम नहीं कर रहा है। तो यहाँ भी अगर ये चेन काम नहीं कर रहा है तो अगला देखेंगे, करेंगे क्या, ऊपर नीचे का गुणा कर लेते हैं, सात चौके अट्ठाईस होता है, प्लस किनारों किनारों का गुणा कर लेते हैं पंद्रह, अट्ठाईस और पंद्रह जोड़ने पर आता है तिरालीस। उसी तरीके से तुरंत एकदम अच्छे से लगा के बैठ सकते हैं सब लोग। किनारों किनारों का गुणा कर दिया, कितना आया पंद्रह, किनारों किनारों का गुणा किया तो कितना आया पंद्रह, और चार गुणते दो किया कितना आया आठ, पंद्रह आठ तेईस। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर होगा। तो सबको समझ में आया होगा। इसका इसका गुणा किए और इसका इसका गुणा किए, दोनों को ऐड कर दिए, ये ये गुणा हुआ, इसको इसको गुणा किया, ऐड कर दिए, तेईस आंसर आ चुका है। तो उम्मीद है सबको समझ में आया। इसी तरीके से नए नए वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें, तथा जितने भी आगामी परीक्षाओं की तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स हैं उनको वीडियो को शेयर करें।